राजस्थान की कुल छह विधानसभा सीटें खाली हो गई हैं। इन सभी सीटों पर उपचुनाव होना है। इन सीटों पर जीत हासिल करने के लिए बीजेपी पुरजोर कोशिश कर रही है। बीजेपी ने तीन सीटें खींवसर, देवली उनियारा और सलूम्बर को जीतने का बड़ा प्लान बना रही है। इन सीटों पर बीजेपी के मुताबिक जातिगत समीकरण अनुकूल माने जा रहा है, जबकि कांग्रेस इन सीटों पर गठबंधन के सहारे आगे बढ़ना चाह रही है। कुल छह में से दो पर गठबंधन और बाकी पर कांग्रेस तैयारियों में जुटी है। हालाँकि ये उपचुनाव दूसरे अन्य चुनावों से बहुत अलग है। यहाँ पर अलग अलग सियासी समीकरण काम करते हैं। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं Thenagari News. साल 2023 के विधानसभा चुनाव में झुंझुनू सीट पर बीजेपी को लगभग तीस हजार वोटों से हार मिली थी। इस सीट पर हुए पिछले चार चुनाव को देखा जाए तो रिजल्ट ऐसा ही कुछ कह रहा है, मगर इस बार बीजेपी नया तजुर्बा करना चाह रही है। परिवारवाद को मुद्दा बनाकर अन्य जातियों के वोट बैंक में सेंध लगाने की फिराक में है। दूसरी तरफ बृजेंद्र सिंह ओला सांसद तो बन गए हैं, लेकिन वो विधानसभा सीट अपने परिवार के पास ही रखना चाह रहे हैं। इसलिए यहाँ पर कांग्रेस को बीजेपी के कैंडिडेट के नाम के ऐलान का इंतजार है। देवली उनियारा विधानसभा सीट पर गुर्जर और मीणा ही चुनाव जीतते रहे हैं। बीजेपी और कांग्रेस दोनों के लिए मीणा और गुर्जर ही प्रमुख हैं। इस सीट पर साल 2023 में बीजेपी को कुल 19,000 वोटों से हार मिली थी। इसलिए यहाँ पर बीजेपी अपने गुर्जर चेहरे पर ही दाव लगाना चाहेगी, क्योंकि loksabha में गुर्जर सांसद को हार मिली है, इसलिए यहाँ पर बीजेपी के गुर्जर चेहरे को जीत मिल सकती है। दौसा विधानसभा सीट पर 2023 में बीजेपी को इकतीस हजार वोटों से हार मिली थी। इस सीट पर बीजेपी को साल 2013 में पच्चीस हजार से ज्यादा मतों से जीत मिली थी। उसके बाद से बीजेपी के हार का अंतर बढ़ गया है। खींवसर विधानसभा सीट पर hanumanbeniwal के जीत में वोटों का अंतर कम होता जा रहा है। साल 2023 में hanumanbeniwal को सिर्फ 2000 मतों से जीत मिली है। इस सीट पर हनुमान के जीत का अंतर पहले से बहुत कम है। यहाँ पर बेनीवाल के परिवार से ही कोई चुनाव लड़ेगा, ये मामला साफ है। इस सीट को जीतने के लिए बीजेपी क्या रणनीति अपनाती है, इस पर सभी की नजर होगी। इसी तरह चौरासी विधानसभा सीट पर rajkumarroat को साल 2023 के चुनाव में सत्तर हजार वोटों से जीत मिली थी। यहाँ पर बीजेपी दूसरे नंबर पर थी। यहाँ भी मामला साफ है, इस सीट पर भी रोत के परिवार से ही कोई चुनाव लड़ेगा। इसी बीच सलूम्बर विधानसभा सीट की भी हाल जान लेते हैं। यहाँ पर बीजेपी के amritlalmeena को लगातार चुनाव में जीत मिल रही है। अब उनके निधन के बाद उनके परिवार से ही किसी को बीजेपी टिकट देगी, इसलिए यहाँ भी मामला साफ है। कांग्रेस और बीजेपी आने वाले आगामी उपचुनाव को लेकर कमर कस चुकी है, वो जीत के लिए कोई मौका नहीं छोड़ना चाहती। इसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए Thenagari News. शुक्रिया।